नमस्कार, मैं हूं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं पटना की ग्यारह फटाफट खबरों को। Holi को लेकर Patna airport पर बढ़ी यात्रियों की भीड़। Holi का त्यौहार आने में अब बस कुछ ही दिनों का समय रह गया है। ऐसे में बिहार आने वालों की संख्या में इजाफा देखा जा रहा है। दिल्ली समेत कई शहरों से भारी संख्या में लोग Holi का त्यौहार मनाने के लिए घर लौट रहे हैं। हालांकि इस दौरान Holi में कोविड संक्रमण रोकी जा सके, इसको लेकर एयरपोर्ट पर कोरोना की जांच फिर से शुरू की गई है। इसके साथ ही यात्रियों से कोरोना प्रोटोकॉल का पालन भी करवाया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पटना आने वाले सभी विमानों में भारी संख्या में लोग आ रहे हैं। लोगों की भारी संख्या और कोरोना के खतरे को ध्यान में रखते हुए ही स्वास्थ्य विभाग और Patna airport अथॉरिटी सतर्कता बरतते हुए यात्रियों का कोविड टेस्ट करवा रही है। पटना के छह पार्कों में फ्री में मिलेगी अस्पताल जैसी सुविधाएं। राजधानी पटना में छह पार्कों में अब मुफ्त में अस्पताल जैसी सुविधाएं मिलने वाली हैं, जिसकी शुरुआत आज से ही होने वाली है। जिसके तहत आज से राजधानी पटना में स्वास्थ्य विभाग सेहत एक्सप्रेस शुरू कर रहा है। इसके तहत पटना नगर निगम के सहयोग से स्वास्थ्य विभाग प्रतिदिन पटना के छह पार्कों में सुबह छह बजे से आठ बजे तक निःशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन करेगा। ये निःशुल्क चिकित्सा शिविर 15 मार्च से शुरू हो रहा है और 15 अप्रैल तक यानी कि एक महीने तक चलेगा। PatnaCommissioner का OSD बनकर ठगी करने वाला व्यक्ति चढ़ा पुलिस के हाथे। बिहार में ठगी करने वालों के पैंतरों को अगर आप देखें तो आप भी कहेंगे कि इन ठगों में कुछ हो ना हो टैलेंट बहुत है। यही कारण है कि पटना में ठगों की ठगी का नया अंदाज सामने आता रहता है। ताजा मामला PatnaCommissioner के OSD बने बहरूपिया का है, जो PatnaCommissioner के OSD बनकर अब तक कई लोगों के साथ ठगी कर चुका है। हालांकि राहत की बात यह है कि अब यह व्यक्ति पुलिस के हाथों भी चढ़ गया है। ज्ञात हो पटना प्रमंडलीय आयुक्त का OSD बनकर बीडीओ, सिविल सर्जन और डॉक्टर से ठगी करने वाला शातिर ठग को गिरफ्तार किया गया है। पकड़ में आया शातिर ठग संजय कुमार नालंदा के मुगल कुआं सराय का रहने वाला है। पटना की स्पाइडर गर्ल अक्षता और कृपता हुई वायरल। पटना में वैसे तो प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है, लेकिन कभी-कभी ऐसा करिश्मा देखने को मिल जाता है जिसको देखकर आप भी जरूर शौक होंगे। ऐसा ही कुछ स्पाइडर गर्ल के तौर पर चर्चा बटोर रही है। पटना की एक लड़की को इसमें देखने को मिला है। ग्यारह साल की इस लड़की का नाम अक्षता गुप्ता है, जो पटना शहर से सटे दानापुर के बीबीगंज की रहने वाली है। वो बारह फीट ऊंचे खंभे पर फटाफट चढ़ जाती है। आपको बता दें, ये लड़की स्पाइडरमैन की तरह ही बिना किसी सहारे के मार्बल वाले चिकने खंभे पर तेजी से चढ़ जाती है। इंटरनेट मीडिया पर इस लड़की की तमाम तस्वीरें और वीडियो पिछले कुछ दिनों से तेजी से वायरल हो रही है। इस लड़की को ऐसा करते देखकर कोई ताज्जुब कर रहा है। Holi को लेकर आज से junction समेत अन्य स्टेशन पर खुलेगा अतिरिक्त काउंटर। Holi पर ट्रेनों और स्टेशन पर यात्रियों की भीड़ बढ़ने वाली है। इसको देखते हुए अभी से ही बिहार के विभिन्न स्टेशनों पर यात्रियों को बेहतर यातायात सुविधा मुहैया करवाने की तैयारी हो रही है, जिसके तहत दिल्ली, मुंबई, कोलकाता सहित देश के अन्य प्रमुख स्टेशनों से पूर्व मध्य रेल के विभिन्न स्टेशन के लिए नियमित ट्रेन के अलावा चौबीस जोड़ी Holi स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पूर्व मध्य रेल ने ट्रेनों और स्टेशनों पर भीड़ प्रबंधन, यात्री सुविधा और सुरक्षा पर विशेष ध्यान केंद्रित किया है। रेलवे यात्रियों की भीड़ को देखते हुए अतिरिक्त काउंटर भी खोलेगा।
पटना में पावर स्टेशन में लाखों का सामान हुआ खाक। पटना में बीते दिन पावर स्टेशन में अचानक से आग दिखी, जिसके बाद ही देखते ही देखते लाखों का सामान खाक हो गया। स्थानीय लोगों की माने तो स्थिति को अनियंत्रित होता देख पावर सब स्टेशन में कर्मचारियों के बीच अफरा तफरी का माहौल बन गया था, जिसके बाद ही बिजली विभाग के कर्मचारियों ने इसकी सूचना विभाग के उच्च अधिकारियों को दी। वहां के कर्मचारियों ने किंजर थाने को भी इसकी जानकारी दी। किंजर थाना के पदाधिकारी मौके पर पहुंचकर फायर ब्रिगेड को सूचना देते देखे गए। मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की गाड़ी ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। वहीं इस बीच पावर सब स्टेशन के कई सामान राख हो गए। बिहार में कोरोना अब अपने समापन की ओर। बिहार में कोरोना अब छूमंतर होने लगा है। आलम कुछ यूं है कि बिहार में हर दिन के साथ कोरोना के मामलों में गिरावट जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन साझा किए गए जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में मात्र दो मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या अब पचहत्तर पर पहुंच गई है। वहीं हम राजधानी पटना की बात करें तो पटना में एक भी मरीज की पुष्टि नहीं हुई। दाखिल खारिज में गड़बड़ी कर बुरी तरह फंस गए पटना जिले में कार्यरत रहे तीन सीओ। बिहार में दाखिल खारिज के मामलों में गड़बड़ी की कई शिकायतें सामने आती रही है, जिसके कारण अब तक कई लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। वहीं अब दाखिल खारिज में गड़बड़ी कर बुरी तरह फंस गए हैं पटना जिले में कार्यरत तीन सीओ, उन पर कार्रवाई होने वाली है। जांच के दायरे में जिन सीओ के नाम सामने आए हैं उनमें मनेर के अंचलाधिकारी रहे संजय कुमार सज्जन का नाम शामिल है। उनके खिलाफ जांच में ये बताया गया है कि उन्होंने एक आईपीएस की जमीन के दाखिल खारिज में गड़बड़ी की थी। शिकायत के बाद दानापुर डीसीएलआर ने जांच की तो सीओ, रेवेन्यू स्टाफ और गलत दाखिल करने वालों को दोषी पाया गया। शराब पीने और बेचने के मामले में पटना के तिरपन आरोपित गिरफ्तार। बीते दिन से राजधानी पटना में Holi के मद्देनजर शराब पीने और बेचने वालों की घेराबंदी तेज कर दी गई है। इस कड़ी में बीते दिन ही पुलिस ने विभिन्न थाना क्षेत्रों से शराब बेचने के मामले में चौदह और शराब पीकर हंगामा करने के आरोप में उनचालीस आरोपितों को गिरफ्तार किया। इनके कब्जे में इकतालीस दशमलव चार छह लीटर अंग्रेजी और तीन हजार एक सौ पंद्रह लीटर देसी शराब जब्त की गई। पकड़े गए सभी आरोपित को कोर्ट के समक्ष पेश किया गया। यहाँ से सभी को न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। एसएसपी डॉक्टर मानवजीत सिंह ढिल्लों की माने तो पकड़े गए अन्य आरोपितों में कई अन्य मामलों में फरार चल रहे पांच अपराधी को पकड़ा गया है। पटना के पटना संग्रहालय में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। दार्शनिक स्थल के तौर पर यह बेहद प्रसिद्ध स्थल है। 1917 में स्थापित ये बिहार का पहला संग्रहालय है। यहाँ आपको 20 करोड़ वर्ष पुराना वृक्ष का अवशेष भी देखने को मिलेगा। यहाँ देखने योग्य काफी चीजें मौजूद हैं। बौद्ध, हिंदू, मौर्य गुप्त काल से जुड़ी विभिन्न चीजें सुरक्षित रखी गई हैं। लोग ऐसे जादूघर के नाम से भी जानते हैं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव आज 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम अड़तालीस हजार एक सौ नब्बे रुपये है। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम बावन हजार पाँच सौ साठ रुपये है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो उनहत्तर हजार रुपये है। इसके साथ ही राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत एक सौ पाँच दशमलव नौ तीन रुपये प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपये प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम इकतीस डिग्री और न्यूनतम सोलह डिग्री सेल्सियस है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है विवेक कुमार, रघुनाथ प्रसाद, शंकर मुखिया, चंदन कुमार, महेश दास, विवेक पटेल, निकिता कुमारी, रोहित कुमार, रवि कुमार राज, सनी यादव, संतोष कुमार, प्रेमलता कुमारी। आप इस तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार पटना में शराबबंदी पर नकेल कसने में बिहार पुलिस सफल हो पाई है या नहीं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। पटना की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।